आज हम लोग देखेंगे कि हम भाग कैसे करें भाग करने का सबसे पहले तरीका है कि हम देखेंगे कि जो पहली संख्या है वो चार से छोटी है तो ये भाग नहीं जा पाएगा तो हम क्या करेंगे दो अंक लेंगे दो अंक मतलब हम लिये हम लिया 34 संख्या अब चार का पाड़ा ऐसे पढ़ेंगे कि 34 से जादा ना जा 4 एकम 4, 4 दुनिया, 4 तिका 12, 4 चक 16, 4 पन्य 20, 4 चीन 24, 4 सत्य 28, 4 अट्टे 32, 4 नीम 36, 36 जादा हो गया तो हमने यह 8 बार गया, गया हमारा गया 8 बार, कितने बार आया, कितना आया, 32, अब यहां से 4 से 2 घटाएंगे हम, 2 आएगा, 3 से 3 घटाएंगे, कुछ नहीं, अब हम एक संख्या उतारेंगे नीचे, 0, अब 4 का पड़ा ऐसा पड़ेंगे कि 20 से जादा ना जाए, 4 एकम 4, 4 दुनिया, 8, 4 तिया 12, 4 चक 16, 4 पन्य 20, कितना आ गया, 5 बार गया, 20, फिर हम इसे घटाएंगे, 0 से 0, 2 से 2, अब हम नीचे उतारेंगे 3, अब जैसा कि आप देख सकते ह तो तीन भाग नहीं जा सकता, 4 से, क्योंकि 3 छोटा है, और एक बार में हम सिर्फ एक ही संख्या उतारते हैं, तो फिर पहले हम इसको भाग करेंगे, 4 का पाड़ा एक बार पड़ेंगे, 4 एकम 4, जो की जादा हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, 4 का पाड़ा पड़ेंगे, 0 जो बार, 4 का पाड़ा हम 0 बार पड़ेंगे, तो 4 का 0 पे जाएगा, तो हमारा आंसर क्या आएगा, 0, फिर हम इसको नीचे उतारेंगे, घटाएंगे, यह आया, 3, अब हम यहां से 7 नीचे उतारेंगे, 7, अब हमें पड़ना है, 4 का पाड़ा ऐसे पड़ें, कि सहती से 28 चार और 32 चार नीम 36 और 14 चालिस जादा हो गया तो हम 4 नीम मतलब 9 वार कितना आया हमारा 36 इसको हम घटाएंगे 7 से 6 घटाया 1 और 3 से 3 घटाया कुछ नहीं यह हमारा भाग करने का तरीका है सबसे सरल तरीका